Family Guru साकार करें सपने अपने।
नमस्कार, सास बहू Family Guru शो पर आप सबका फिर से एक बार स्वागत है। नाक और कान ये दो चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में महिलाओं को या पुरुष सभी ध्यान रखते हैं। यह आपकी खूबसूरती को तो बढ़ाते ही हैं, साथ ही साथ यह आपके सीक्रेट्स भी रिवील करते हैं। हिन्दू धर्म में नाक और कान छिदवाने की परंपरा है। हालांकि ये बहुत से लोग इसे फैशन से छिदवाते हैं, लेकिन आज आपको बताऊंगी कि नाक और कान छिदवाने सिर्फ फैशन ही नहीं बल्कि इसके कई फायदे भी हैं। इतना ही नहीं, नाक और कान छिदवाने की सही उम्र और शुभ मुहूर्त भी होता है। आज इन सब के बारे में आपको शो पर खास बात बताऊंगी, बताने ही वाली हूँ। ज्योतिषी, समुद्र शास्त्र और हिन्दू धर्म में इस बारे में बहुत सारी बातें कहते हैं। आज आपको ये सब बताऊंगी, तो देर नहीं करते हैं, आइए शो की शुरुआत करते हैं। शो में आज आपसे नाक और कान के बारे में खास बात कर रही हूँ, साथ ही आपको पांच महा उपाय भी बताऊंगी। तो आइए आपको आज का पहला महा उपाय बताते हैं। अगर आप तंग हैं, संतान नहीं हो रही है, पुरुष और स्त्री के दाहिने हाथ की तरफ मिट्टी रखकर उसके अंदर थोड़ा सा दही और पिसी हुई हल्दी रखनी चाहिए। ये काम रात को करने करें, सोने से पहले करना चाहिए। देखिए, कान छिदवाना चाहिए ये तो आप सभी जानते हैं। आगे मैं आपको इसके बारे में और भी सही बातें बताऊंगी, सही उम्र और शुभ मुहूर्त बताऊंगी, लेकिन क्यों कान छिदवाने चाहिए और इससे आपको क्या फायदा होगा, आज इस बारे में आपसे खास बात करूंगी। हिन्दू धर्म में सोलह संस्कारों में से एक कर्णवेध संस्कार भी उल्लेख मिलता है। इस संस्कार से पहले आपको उसके बारे में और डिटेल्स बताई जाती हैं। ज्योतिष के अनुसार कान छिदवाने से राहु और केतु संबंधित प्रभाव समाप्त हो जाते हैं और धर्म के अनुसार इससे संतान स्वस्थ और निरोगी रहती है। वेल, कान छिदवाने के और क्या-क्या फायदे हैं ये जानिए। कहते हैं कि कान छिदवाने से सुनने की क्षमता बढ़ जाती है। इसके साथ-साथ बुरी शक्तियों का प्रभाव दूर होता है, व्यक्ति की लंबी आयु होती है। पुरुषों के द्वारा कान छिदवाने से उनमें होने वाली जो हर्निया की बीमारी है ये खत्म हो जाती है। मान्यता के अनुसार कान छिदवाने से व्यक्ति के रूप में निखार आता है। लाल किताब अनुसार कान छिदवाने से राहु और केतु के बुरे प्रभाव का असर खत्म होता है। जीवन में आने वाले अन मतलब अनसीन संकटों का कारण राहु और केतु होते हैं, इसीलिए कान छिदवाना जरूरी है। देखिए, एक्यूपंक्चरिस्ट का मानना है कि यहाँ पर दो नर्व पॉइंट होते हैं, जब आप इसको पियर्स करा देते हैं तो बहरेपन की शिकायत जो है यानी कि डेफनेस या कम सुनना, ये प्रॉब्लम्स दूर हो जाती हैं। कान छिदवाने से आंखों की रोशनी भी तेज होती है। दरअसल कान के नीचे वाले हिस्से पर एक पॉइंट होता है, इस पॉइंट के पास में आंखों से आंखों की एक नस गुजरती है। जब कान के इस पॉइंट को छिदवाते हैं तो इससे आंखों की रोशनी भी तेज होने में मदद मिलती है।
कान छिदने से तनाव भी कम होता है, क्योंकि कान के निचले हिस्से पर दबाव पड़ने से तनाव कम होता है। साथ ही दिमाग की अन्य परेशानियों से भी बचाव होता है। वैज्ञानिकों के मुताबिक कान छिदने के अलावा गंभीर बीमारियां होने की खतरा भी काफी हद तक कम हो जाता है जब भी आपके ईयर्स पियर्स हो जाते हैं। कान के नीचे के हिस्से में मौजूद पॉइंट्स हमारे मस्तिष्क से जुड़े हुए भी होते हैं। इन पॉइंट्स के छिदने पर दिमाग का विकास तेजी से होता है, साथ ही दिमाग भी तेज बनता है। इसीलिए बच्चों की छोटी उम्र में ही कान छिदवाए जाते हैं ताकि उनके दिमाग का विकास सही तरह से हो सके। कान छिदवाने से पाचन क्रिया भी दुरुस्त होती है। कान के निचले हिस्से को छोटा यहाँ पे होल किया जाता है, छेदा जाता है। वहाँ एक पॉइंट होता है, ये पॉइंट भूख लगने को भी प्रेरित करता है, इसीलिए इस पॉइंट को छेदने पर पाचन क्रिया सही बनती है, साथ ही मोटापा भी कम होता है। ऐसा भी माना जाता है कि कान छिदने से शरीर के सुन्न पड़ने और पैरालिसिस जैसे गंभीर बीमारियों से भी बचाव होता है। शो में अब आपको आज का दूसरा महा उपाय बताने का समय हो चुका है, नोट कीजिए। दिमाग से चिंता जा नहीं रही है तो जैसे ही टेंशन हो, एक लोटे में या जग में पानी लेकर उसके अंदर चार लाल मिर्ची, सूखी वाली लाल मिर्च के बीज डालकर ऊपर से सात बार एंटी क्लॉकवाइज घुमाने के बाद घर के बाहर कहीं जाकर पेड़ पर डाल आइए, फौरन आराम मिलेगा। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का, क्योंकि हमने नोज और ईयर्स की बात करी। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको तारीफ सुनने को नहीं मिलती, आपको अप्रिसिएशन नहीं मिलती है, कान पर केसर लगाने से और फिर रात को सोने से ये प्रॉब्लम दूर होती है। ये जुपिटर को स्ट्रॉन्ग करता है। अब कान छिदवाने के कुछ नियम भी हैं। कान क्यों छिदवाना चाहिए और इससे आपको क्या फायदा होगा, ये तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन क्या आप जानते हैं कि कान छिदवाने का शुभ मुहूर्त भी होता है? इतना ही नहीं, इसे किस तरह और किस उम्र में छिदवाना चाहिए इसका भी नियम होता है। पहले अब मैं आपको कान छिदवाने के बारे में सही जानकारी देने वाली हूँ। पूरा शो ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आगे आपको बताऊंगी कि आपको राइट साइड की नाक छिदवानी है या फिर लेफ्ट साइड की नाक छिदवानी है। कान छिदवाते समय आपको किन सावधानियों का ध्यान रखना है, नोट कीजिए। कान विधि पूर्वक ही छिदवाएं, नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है, क्योंकि आजकल लोग एक ही कान में चार चार होल्स करवा लेते हैं, ये सही नहीं है। कुछ लोग एक ही कान छिदवाते हैं तो कुछ लोग दोनों कान छिदवाते हैं। हालांकि नियम दोनों कान छिदवाने का ही है, इसीलिए अगर आप कान छिदवा ही रहे हैं तो दोनों पियर्स कराइए। कान छिदवाने का संस्कार कब करना चाहिए? पहले राइट साइड का कान छिदवाएं या लेफ्ट साइड का, ये भी जान लीजिए। इस प्रोसेस के बारे में कहा जाता है कि ये बच्चे के जन्म के दसवें, बारहवें, सोलहवें या फिर छठे, सातवें, आठवें महीने में किया जा सकता है। बच्चों का पहले दाहिना कान यानी कि राइट साइड और फिर बायां कान यानी कि लेफ्ट साइड का कान पियर्स कराना चाहिए, और वो बच्चा कन्या है तो पहले लेफ्ट कान और फिर राइट कान छिदवाना चाहिए। आज आपको नोज और कान से जुड़ी बहुत सारी ज़रूरी बातें आपको शो पे बता रही हूँ। इसी तरह आगे भी बातें बताती रहूंगी। अगर आपसे कुछ मिस हो गया तो आप इस शो को दोबारा यूट्यूब पर देख सकते हैं। आइए अब आपको बताती हूँ कि कान छिदवाने का शुभ मुहूर्त क्या है।
नक्षत्र, इस संस्कार के लिए मृगशिरा, रेवती, चित्रा, अनुराधा, हस्त, अश्विनी, पुष्य, अभिजीत, श्रवण, घनिष्ठा, पुनर्वसु ये शुभ माने जाते हैं। इन नक्षत्रों में किसी भी नक्षत्र में एक नक्षत्र पे आप कान छिदवाने वाला संस्कार कर सकते हैं। अब शो में आगे बढ़ूं उससे पहले आपको आज का तीसरा महा उपाय बताती हूँ। शादी में रुकावट आ रही है तो आप लड़की की शादी में कोई रुकावट हो तो आप पूजा वाले पांच नारियल लीजिए, भगवान शिव की मूर्ति या फोटो के आगे रख के ओम श्री वर प्रदाय श्री नमः मंत्र का जाप करके पांचों नारियल को छोड़ दीजिए, कोई ना कोई रास्ता जरूर खुलेगा। क्या आप जानते हैं कि आपके कान और नाक की शेप आपके बारे में बहुत सारे सीक्रेट्स रिवील करती है? आपका कान लंबा है या छोटा, मोटा है या पतला, आपकी नाक की शेप कैसी है, तोते वाली नाक है या फिर छोटी नाक है, ये सब आपको काफी कुछ बताते हैं। वेल, नाक और कान की कौन सी शेप वाला इंसान कैसा होता है, आइए आपको बताती हूँ। ऐसे व्यक्ति जिनका कान सामान्य से छोटा होता है यानी कि स्मॉल होता है, ये बलशाली, विश्वसनीय, कला में रुचि रखने वाले होते हैं। किसी व्यक्ति के कानों की चौड़ाई सामान्य से अधिक होती है, चौड़े होते हैं, ऐसे लोगों को सब तरह की सुविधाएं प्राप्त होती हैं। ये लोग अवसरवादी होते हैं और कान बड़े हों तो ऐसे लोग विचारशील, व्यवहारिक और समय के पाबंद होते हैं। ये सभी तरह के काम व्यवस्थित तरीके से करते हैं। अगर कान बिल्कुल पीछे की तरफ चिपका हुआ है तो ऐसा कहा जाता है कि थोड़े नटोरियस होते हैं, थोड़ी क्रिमिनल एबिलिटीज होती हैं। ऐसे व्यक्ति जिनके कान बहुत ही छोटे हों, ये चंचल, ईश्वर पर विश्वास करने वाले, लालची और किसी को भी धोखा नहीं देते हैं। कान की शेप के बारे में तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन नाक की शेप भी इसी तरह से आपके बारे में बहुत कुछ बताती है। समुद्र शास्त्र आपको नाक की शेप के बारे में क्या कहता है ये आपको बता रही हूँ, लेकिन नाक को किस साइड से छिदवाना चाहिए, राइट या फिर लेफ्ट साइड से, ये भी आपको आगे बताऊंगी, तो पूरा शो ध्यान से देखिएगा। मोटी नाक वाले लोग भोग विलास में रुचि रखते हैं। अगर नाक आगे से मुड़ी हुई है तो ऐसे व्यक्ति बहुत ही ज्यादा भाग्यशाली होते हैं। जिस स्त्री की नाक छोटी होती है और आगे से मोटी होती है वो प्रेम विवाह के पक्ष में रहती है। अगर किसी स्त्री की नाक छोटी हो तो उसका जीवन काफी संघर्षमय रहता है। अगर किसी की नाक सीधी और लंबी है तो ऐसे व्यक्ति व्यवहार में ईमानदार होते हैं। चपटी नाक और नाक पर मसा या तिल होना शुभ नहीं माना जाता है। तोते के समान नाक वाला व्यक्ति जिंदगी में ऊंचाई पर जाता है। महिला हो तो उसका बड़ा ससुराल मिलता है। बड़ी नाक वाले लोग ज्यादातर आराम पसंद माने जाते हैं। सीधी नाक वाले धर्मात्मा माने जाते हैं। टेढ़ी नाक, आगे से मोटी नाक वाले लोग अक्सर गलती करते हैं, सावधान इनसे रहना चाहिए, इनको खुद भी सावधान रहना चाहिए। सूखी हुई सी नाक वाला व्यक्ति लंबी उम्र तक जीता है। चपटी नाक वाले पुरुष अगर स्त्रियों से ज्यादा करीब आते हैं तो उनको नुकसान होता है। आगे से कुछ झुकी हुई नाक वाला धनी होता है।
दाईं ओर झुकी हुई नाक वाले कठोर माने जाते हैं। नाक आगे से दो हिस्सों में मुड़ती है तो ऐसे लोगों के पास पैसा नहीं टिकता है। बहुत बड़ी या छोटी नाक वालों के पास ज्ञान कम होता है तो बातें बड़ी बड़ी करते हैं। इसकी आदत को बदलने की जरूरत है। नाक का छेदन अगर छोटा है तो ये शुभ माना जाता है। नीचे की ओर झुकी हुई नाक वाला व्यक्ति मनमौजी होता है, अपनी तरह से रहता है। छोटी और चपटी नाक वाला हंसमुख होता है, हमेशा दूसरों की सहायता करता है। नाक के छेद बड़े बड़े हों तो ऐसा इंसान रोमांस के पीछे ज्यादा भागता है। मैंने आपको बताया था ना, जनरल ट्रेंड होता है, हंड्रेड परसेंट सही नहीं होता, लेकिन ज़्यादातर सटीक बैठता है। अच्छा, कुछ लोग मुझसे ये भी पूछते हैं कि नाक के फड़कने का क्या मतलब होता है। मैं ये सब आपको बताऊंगी। आपको नाक का दाहिना हिस्सा फड़कना अगर होता है, राइट साइड फड़कता है, तो किसी से झगड़ा हो सकता है। अगर इंसान का लेफ्ट हिस्सा फड़कता है तो धन की प्राप्ति होती है, प्रसिद्धि के आसार होते हैं। नाक के टिप अगर फड़कती है तो मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है। नाक के दोनों नॉस्ट्रिल्स अगर फड़कते हैं तो आपके लिए शुभ संकेत हैं, धन लाभ और समाज में प्रतिष्ठा प्राप्त होती है। शो में जानते हैं क्या है आज का चौथा महा उपाय। बीमारियों से छुटकारा पाना चाहते हैं, बीमारी का पता नहीं चल रहा हो तो इंसान को स्वस्थ भी नहीं रह पा रहा और बीमारी भी नहीं आ रही हो तो सात प्रकार के अनाज एक एक मुट्ठी लेकर पानी में उबाल कर छान लें। छने उबले अनाज को आप एक तोता सिंदूर की पुड़िया और चालीस पचास ग्राम तिल के तेल डालकर पीपल मतलब बबूल की जड़ के पास डालाएं। संडे को दोपहर बारह बजे भैरव स्थान पर चढ़ाएं। फेसबुक पर मृदुला ने अपना सवाल हमसे पूछा है। मृदुला पूछना चाहती हैं कि उनके घर में किसी को अल्कोहल की बहुत आदत है, वो क्या करें। लगातार भैरव मंदिर में किसी पेड़ के पास पे इतनी सी अल्कोहल चढ़ा दें और बाकी को पब्लिक टॉयलेट में जाके फ्लश कर दें तो जिस इंसान की बॉटल है उसकी आदत कम हो जाएगी। हमारी भारतीय संस्कृति में आभूषणों और श्रृंगार का विशेष महत्व है। भारतीय संस्कृति में हर आभूषण को पहनने के पीछे एक अलग कारण है। सोलह श्रृंगार में एक नथ पहनना है। हमारे देश में शादीशुदा और कुंवारी लड़कियां और महिलाएं नाक छिदवाना पसंद करती हैं। हालांकि आजकल की कई महिलाएं ये ट्रेंड के हिसाब से करना पसंद नहीं करती। तो शादीशुदा महिलाएं भारतीय रीति रिवाज को फॉलो करते हुए नाक में नथ या जिसको बोलते हैं तिनका पहनती हैं। नाक छिदवाना भारतीय संस्कृति और परंपरा के हिसाब से बहुत ज़रूरी माना जाता है, लेकिन बहुत कम लड़कियां जानती हैं कि ये स्त्री की खूबसूरती बढ़ाने के साथ-साथ सेहत के लिए भी लाभकारी है। इसीलिए आज आपको भारतीय परंपरा के अनुसार महिलाओं का नाक छिदवाना क्यों ज़रूरी है माना जाता है, ये बताने वाली हूँ। सोलहवीं सदी में प्रथा आई थी नाक में छेद करवाने की। कोई विशेष उम्र नहीं होती है, इसे बचपन में, यंग एज में या ग्रोन अप होने के बाद भी करवा सकते हैं। प्रेगनेंसी में भी महिलाएं नाक छिदवाती हैं, इससे बच्चे पर कोई नेगेटिव असर नहीं पड़ता है। भारत में nose piercing को संस्कृति से जोड़कर देखा जाता है, पर क्या आप जानते हैं कि ये प्रथा पूर्वी देशों से आई? सिक्सटीन सेंचुरी में ये प्रथा भारत में आई थी। वेदों में इसके फायदे के बारे में लिखा गया था। नाक छिदवाने से फायदे क्या हैं वेदों शास्त्रों में लिखा गया। नाक छिदवाने से महिला के पीरियड्स में पेन में राहत मिलती है। इसके अलावा जो पीरियड्स के मतलब डिलीवरी के दौरान पशु को जन्म देने में आसानी होती है। नाक छिदवाने से माइग्रेन में भी राहत मिलती है। कैसे करता है मदद नाक छिदवाने से शरीर के अंदर का, ये आपको बताती हूँ। देखिए, कुछ प्रेशर पॉइंट्स को प्रभावित करता है। इसमें शरीर में खास एक प्रेशर पड़ता है जो हार्मोन्स पैदा करता है। यह हार्मोन आपके दर्द को कम करने में मदद करता है। जिस तरह चाइनीज लोग एक्यूप्रेशर पद्धति का इस्तेमाल करते हैं, शरीर के बहुत सारे पॉइंट्स पर दबाव डालते हैं, आपको दर्द से राहत मिलती है, वैसे ही नाक छिदवाने से महिला को दर्द से राहत मिलती है। शो में बात होगी आपके कल को सुधारने की। मैं आपको बताऊंगी राशि के हिसाब से आपको कल को सुधारने के लिए क्या करना है और लक आपका कितना साथ दे रहा है। मेष राशि के लोगों को कल अपनी पहनी हुई पुरानी चप्पल दान देनी चाहिए, इससे सारी बुरी बलाएं दूर हो जाएंगी। लक आपका साथ दे रहा है कल के दिन 68%। वृषभ राशि वाले लोग कल माता पिता का आशीर्वाद लेकर घर से निकले, सब अच्छा होगा। लक सपोर्ट कर रहा है आपको कल के दिन 64%। मिथुन राशि वाले लोग कल गाड़ी चलाते समय ध्यान रखें, देखिए कहीं कोई गलती ना हो। लक सपोर्ट कर रहा है आपको कल के दिन 58%। कर्क राशि वाले लोग कल के दिन आपके लिए बहुत बेहतर समय रहेगा, मंदिर जाके फूल चढ़ा लें और कोई विश भी मांगे। लक सपोर्ट कर रहा है 88%। सिंह राशि वाले लोग कल अपनी जेब में रेड कलर का कोई कपड़ा, हैंकरचीफ रखकर घर से बाहर निकलें। लक सपोर्ट कर रहा है 77%। कन्या राशि वाले लोग कल माथे पर केसर का तिलक लगाएं, सब अच्छा होगा, सब काम बनेंगे। लक सपोर्ट कर रहा है 82%। तुला राशि वाले लोग किसी भी काम पर बाहर जाने से पहले गाय का दूध पंडित को दान करें, इससे आपके सारे काम बनते चले जाएंगे। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 80%। वृश्चिक राशि वाले लोग बुरी नजर जल्दी लग जाती है, कल आप अपने राइट साइड के पाँव में काला धागा बांध लें। कल भाग्य आपका साथ दे रहा है 87%। धनु राशि के लोग कल घर में दूध और ब्रेड खिलाएं डॉग्स को। लक आपको सपोर्ट कर रहा है कल के दिन 60%। मकर राशि वाले लोग आप गरीबों को कुछ कपड़े दान करें, आपके पुराने कपड़े आप दे सकते हैं, ये बहुत अच्छा रहेगा। लक आपका साथ दे रहा है कल 62%। कुंभ राशि वाले लोग ध्यान से किसी से बात करें, कोई गलत बात ना निकले, मुश्किल हो सकती है। लक सपोर्ट कर रहा है आपका कल के दिन 55%। मीन राशि वाले लोग कल गाय को गुड़ और रोटी खिलानी चाहिए, इससे सब अच्छा होगा। किस्मत साथ दे रही है आपका कल के दिन 72%। इतनी सारी बात तो मैं आपको बता रही हूँ, लेकिन आप जिस बात को जानना चाहते हैं, शो की शुरुआत से इंतजार कर रहे हैं, वो भी आपको बताती हूँ। नाक को क्यों छिदवाएं और उसको लेकर क्यों कंफ्यूजन रहता है कि राइट साइड या लेफ्ट साइड पर, तो राइट साइड में या लेफ्ट साइड में किस ओर नाक छिदवानी है ये भी जानिए। लड़कियों को लेफ्ट साइड में नाक छिदवानी चाहिए। अब आप पूछेंगे क्यों भाई, क्या मेल्स भी नाक बाईं ओर क्यों नाक छिदवाते हैं फिर लोग? देखिए, नोज के साइज इस हिस्से पे जो नर्व्स होती हैं ये फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन से जुड़ी होती हैं। तो नाक के इस हिस्से पर छेद कर कर महिला को पीरियड्स के दौरान दर्द कम होता है, कम दर्द का सामना करना पड़ता है। इसी वजह से बाईं ओर नाक छिदवाई जाती है। अब नाक छिदवाते समय आपको कोई इन्फेक्शन ना हो, इस बात का भी आपको खास ख्याल रखना चाहिए। नाक छिदवाते समय आप ढंग के साफ सुथरी दुकान से या अच्छी जगह से करवाइए, वो बिल्कुल क्लीन पिन होनी चाहिए। उसके बाद घी में थोड़ा सा हल्दी मिलाकर आप लगा सकते हैं या कोई एंटीसेप्टिक क्रीम भी लगवा सकते हैं। जिनका जन्मदिन है उन्हें ढेर सारी शुभकामनाएं। आपका साल शुभ रहे, हमारी यही कामना है। अपने साल को और शुभ बनाने के लिए आप ब्लैक कलर को अवॉइड करें, काली चीज़ों को सैटरडे को डोनेट करें, यह आपके लिए शुभ रहेगा। शो के आखिर में आपको आज का पांचवा और आखिरी महा उपाय बताने का समय हो चुका है। शादी में विघ्न पड़ने का डर है। शादी वाले दिन एक पहले ईंट के ऊपर कोयले से लिख दें बाधाएं। ईंट को उल्टा कर कर किसी सुरक्षित स्थान पर, किसी आइसोलेटेड प्लेस पे छोड़ आइए। शादी के बाद इस ईंट को उठाकर पानी वाले स्थान पर डाल दीजिए, ऊपर से खाने पीने का सामान डाल दीजिए। शादी में आ रही बाधाएं दूर होंगी। मैं कल फिर आपसे मिलूंगी नई चीज़ों के साथ, नई उम्मीदों के साथ। कल का शो ज़रूर देखें। आप मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.
Family Guru. साकार करें सपने अपने।